हेलो फ्रेंड्स आज हम बहुत ही सुंदर नेक्ट डिजाइन बनाएंगे जो किसी भी कुर्टी पर बनाओगे तो बहुत अच्छा लेगा उसके लिए मैंने यह बुक्रम ली है सबसे पहले हम अपने गले को कट करेंगे आप अपने हिसाब से अपने गले को कट कर सकते हैं त दाइंज की चोड़ा इसका गला कट कर रही हूं यह मैंने डाइंज पर निशान लगाया उसके बाद जो गले की लेंद्ध तयार करेंगे वह हमारी कि साथ इंज तयार करनी है इसे भी अम डाइंज ऐसे ही निशान लगा लेंगे इसके बाद हम इसे राउंड शेफ में ऐसे राउंड शेफ दे देंगे और नीचे का जो हमें लेंद्ध पैनल तयार कना उसके लिए मैंने साथ इंज का नीचे से जो ही लेंद्ध ली है यह हम बिलकुल किनारी से इसे ऐसे कट करेंगे और इसमें एक एक इंच एक्ष्टा लेते हुए हम ऐसे इसकी गुलाई में और इसे कट कर लेंगे यह कट करने के बाद हम इसको अपने कपड़े पर सील लेंगे इस तरह से हम अपने कपड़े पर शिपकाने के बाद दें जो हमारे साइड वाला कपड़ा है इसको इसके उपर सीलते हुए जाएंगे झाल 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 झा कपड़े पर इस गले को ऐसे सिलने के बाद है इसका सेंटर कर लेंगे और अपनी कुर्ती का भी हम सेंटर करके ऐसे तियार कर लेंगे इसके उपर रोंग साइड हम इसको गले को रखेंगे यहाँ पर सेंटर सेंटर मिलाते हुए हम एक सिलाई से इसे पहले कच्चा अटेच कर लेंगे सेंटर से इसे शिलाई लगाने के बाद अब हम इस के बुकरम के बिलकुल पास से शिलाई लगाते हुए जाएंगे पूरे में हम ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे सबसे पहले अब हम इस जो एक्ष्टा कपडा है एक एक पैर का मार्जन करते हुए हम इसकी कटिंग करेंगे अब हम सिलाई लगाने के बाद इस गले को सिद्धी साइड ऐसे प्लेट लेंगे पूरे को और इसके किनारी पर एक सिलाई से लगाएंगे अब हम इसके कि लगाएंगे किनारी पर शिलाई लगाने के बाद जो हमने ये कच्छी शिलाई लगाई है हम इसको गला कंप्लीट करने के बाद निकाल देंगे इसके बाद हम इस पर लैस अटेच करेंगे इसके लिए मैंने ये गोल्डन और शिल्वर दो कलर की लैस ली है हम ऐसे गले के उपर से रखेंगे और इसको एक सिलाई से ऐसे टैप्स करते हुए जाएंगे जिस शेफ में हमारा गला है हम लैस को उसी शेफ में ऐसे लगाते हुए जाएंगे बिल्कुल हाट डाटते हुए अराम नाम शे हम इस तरह अपनी लैस को गले पर अटेच्स करेंगे प्रशव से लेपक कि गले हुए जाएंगे बिल्क बड़ बुग जाएंगे यद्क इस रफ़्स ऐसे कोर्नर बनाते हुए हम अपने लेस कोटेच करेंगे यह आसानी से मूड़ जाती है इस तरह से इसके बाद हम लेस की दूसरी तरफ भी शिलाई लगाया लेंगे जो हमारी उठी उठी लेस है यह बिलकुल दब जाएगी पूरे में इस तरह से शिलाई लगाया लेंगे इस तरह है अब कपड़े को इस ऐसे स्ट्रीच करते हुए जाएंगे यह बंद करने के बाद हम इसके उपर यह सिल्वर कलर की लैस अटैच करेंगे हम इस कोर्नर से लेकर यहां पर इस पर यह लैस अटैच करेंगे इसे हमें ऐसे दूसरी तरफ पोल्ड कर लेंगे और इस तरह से झाल है झाल झाल गण्छिस झाल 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 पूरा कर दिया है इस तरह हम दोनों तरफ लेस लगा दिया अब हम किनारी के ओपर भी ऐसे इस लेस को टेच करेंगे आप चाहे तो इसे लगाए या ना लगाए लेकिन मैं इसमें सिल्वर कलर की है लेस पूरे गले पर अटेच करूँगी देखे एक बनने के बाद इने और जिजाइन बहुत ही सुद्र लगा है और बनाने में बहुत ही आसान है प्लीज आप भी इसे एक भार जरू ट्राइ करना थैंक यू